अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Mann Aangan. औलाद का दुख भी बहुत ही जालिम है, जब तक माँ बाप की जान नहीं ले लेता ये दुख भी जान नहीं छोड़ता। जैसे कि यहाँ पर Mahnoor की माँ बहुत ही परेशान है रमशा के बढ़ते हुए कदमों की वजह से। बेशक माँ बाप अपनी औलाद के बढ़ते हुए कदम भी भांप लेते हैं, तभी तो Mahnoor से कहने लगी रमशा को समझाओ, आजकल बहुत ज़्यादा खर्चा करने लगी है, दोनों हाथों से पैसा लुटाती है, मुझे खतरा है किसी बुरे काम में ना पड़ जाए, किसी लड़के के चक्कर में ना पड़ जाए, इसलिए तुम उसे समझाओ, उससे बात करो ताकि तुम्हें इल्म हो। यहाँ पर Mahnoor माँ को तसल्ली देती है कि वो ज़रूर बात करेगी। अगले ही दिन वो माहिर को जब कॉल पर बात करते हुए सुनती है कि वो कितना फ्री होकर लड़कियों के बारे में बात कर रहा है और कह रहा था कि मुझे तीन लड़कियाँ बहुत पसंद हैं, लेकिन यहाँ पर जो रमशा कॉल पर थी तो रमशा तो जल्दी से आगे से कह देती है लेकिन मुझे तुम बहुत पसंद हो। अब माहिर यही तो सब कुछ चाहता था कि रमशा उसकी तरफ कदम बढ़ाए ताकि उसकी शादी भी रमशा से हो सके और वो भी उसकी दौलत का हिस्सेदार बन सके। अब Mahnoor को ये तो पता चल गया कि माहिर लड़कियों के चक्कर में है, लेकिन ये पता नहीं चल सका कि वो रमशा से बात कर रहा है। इसलिए ये Mahnoor भी बहुत परेशान है कि माहिर किन चक्करों में पड़ा है। माहिर सिर्फ रमशा को नहीं Mahnoor को भी तो लूट रहा है। कभी उसकी चोरी करता है तो कभी उससे उधार पैसे देकर बाइक ले आता है। अब बाइक भी ले आया, सभी बहुत खुश हैं। लेकिन यहाँ पर अब बाइक पर सैर करवाने के लिए रमशा को जो बाहर निकला तो अपने घर ले आता है। यूनिवर्सिटी से ऑफ होने के बाद रमशा को अपने साथ अपने घर ले आया। रमशा भी बहुत खुश है। इस टाइम घर में कोई भी नहीं। अब यहाँ पर माहिर थोड़ा सा आगे बढ़कर रमशा का हाथ पकड़ने लगता है और उससे अपनी मोहब्बत का इजहार भी करने लगता है कि तभी Mahnoor आ जाती है। रमशा की तो Mahnoor को देखकर पैरों तले से ज़मीन ही खिसक गई और Mahnoor की भी। वो कभी नहीं सोच सकती थी कि रमशा माहिर के साथ ही चक्कर चला रही है। दूसरी तरफ अब अरीबा अपने गिले शिकवे लेकर अपनी माँ के पास आ गई कि आपने सकलैन की जगह बहुत जल्द फराज को दे दी। सकलैन हमेशा गिला करते हैं मुझसे, आप जानती हैं ना मैं बेऔलाद हूँ। ऐसे में जब आप सकलैन को इज्जत नहीं देती तो वो मुझे भी इज्जत नहीं देते, मेरे साथ भी लड़ाई करते हैं। अब माँ इस बेटी की वजह से भी तो बहुत परेशान है। बेटी का दुख है कि सहा ही नहीं गया, इसीलिए तो कमरे में जाकर सो गई। जब काफ़ी देर बाद भी अभी माँ की आंख नहीं खुली तो अरीबा ने अंदर जाकर जगाने की कोशिश की तो माँ माँ पुकारती रही, लेकिन माँ उठी ही नहीं। बहुत मुमकिन है कि यहाँ पर Mahnoor की माँ का इंतकाल हो गया हो। जो सकलैन के लिए तो बहुत ही खुशी की खबर है, क्योंकि वो इलाज करवाना नहीं चाहता था, कितना पैसा ज़ाया करना नहीं चाहता था। एक ना एक दिन तो इसने मरना ही था, तो आज ही क्यों नहीं। सकलैन के लिए तो ये खुशी की खबर बन गई। लेकिन फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है, क्या यहाँ पर Mahnoor की मदर की डेथ हो जाएगी? क्या वो हमेशा के लिए इन्हें छोड़कर चली जाएगी या नहीं? ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो आप बहुत आसानी से देख सकें। अल्लाह हाफिज़।